तो नमस्कार में डॉक्टर दीपक लेकर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा व्यसेन अब मुक्टित अदन्य हूँ महाराश में प्लिव तैस्टी साल से अकॉला में प्रैट्रिस कर रहा हूँ मेरे से सेक्स कंसल्डेशन लोग करते हैं सेक्स प्राब्रम्स के बार में कंसल्डेशन होता है किम उसे कुछ सुल्डेशन बताता हूं कुछ दवाईय बताता हूं और इस्वे altitude अधिक औगलोगमन को आन्ग गवरेवा, फॉश्वेपक यह दवा1 लेना किसी या तभी वह मनमें और कुछ सवाल चालू रहता है तो वह सवाल के जबाब देना और दवाई कैसे लेना उसके बारे में यह वीडियो मैंने बनाया हुआ है यह specially जो लोगोंने मेरा कंसिल्डेशन किया हुआ है और जो लोगोंने दवाई ली हुई है उनकी लिए यह वीडियो है तो आईए एक तो क्या है कि आपने दिमाग में से ये निकाल देना चाहिए कि वह हस्त मेटून गलत है हस्त मेटून बिल्कुल गलत नहीं है हस्त मेटून एकदम नॉर्मल प्रक्रिया है हैंड प्रेक्टिस या मुठी मारना ऐसा भी उसको बोलते है और वो कोई गलत नहीं है हस्त मेटून से लिंक छोटा होना दूबला होना पतला होना ऐसा कुछ भी होता नहीं है हस्तमेतुन यह नॉर्मल प्रक्रिया है पुरूश भी करते है और स्त्री भी करते है हस्तमेतुन और वो एक नॉर्मल प्रक्रिया है हस्तमेतुन में कितना भी वीरिया गया तभी भी कुछ कमजोरी आती नहीं है हस्तमेतुन के बारे में और जानकारी पाना है तो मेरे वीडियो यूट्यूब पे आप देख सकते हैं दूसरा होर एक गलत से मिए है वो है कि नाइट फॉल होता है वेट ड्रिम्स होते है सपने में जाता है धातू सपन दोश होता है धातू दोश होता है तो वो भी एक नॉर्मल है हर इंसान जो पुरुश है उसको शादी नहीं है धातू जाना यह पुरुश के लिए अगदम नॉर्मल है उसमें कुछ भी गलत नहीं है पर सबाल आता है कि हमने इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के लिए दवाई ली है तो वो कैसी लेना चीए निए और एक्टाइल डिस्फंक्शन के लिए पहले बात करता हूं मैं की हैं सेक्स करने के 02 गंटा पछका निए ताकि उसकाए फेक्ट गंटे में आ जाएंगा और आप सेक्स कर सकेंगे कि इसका खाने से कोई संबंद है यह खाने हम्धि भाब में और नहीं कि उन्हें पता हुमिए उन्हें फिर मेंас फृर में तियल दूंगा वो तेल लगाने का है, मालिश करने का है और फिर आप अतनी के साथ में सोते हो आप काफी सारा four play करते हो पांच मिनिट, साथ मिनिट, दस मिनिट तक four play करना मतलब एक दुसरे को stimulate करना, एक दुसरे को excite करना एक दुसरे को गरम करना, एक दुसरे को को stimulate करते हैं तो इससे जो स्त्री है वह बहुत हीट पर आ सकती है बहुत हो जाती है और वह सेक्स के लिए तयार हो जाती है फिर आपने उस समय भी पत्नी के हाथ से आप ऑईल या तेल लगा के मालिश कर सकते हैं जो भी मैंने आपको भीजा है हो मैं दोनों भी भीजने वाला नहीं हूं आइंट में और दोनों एक साथ नहीं वेजाओंगा जव को भेजाए आइंट में प्रियाओंगा तेल भोप करने का हैं और बात में शेक्स करने का है तो यह होगा ΕillateurREV कद्रीन hebben कि उक्रादी भी ़हां इस आप होने कि भागी है तो कमरें केले जाना दो गंदे पहले, चारो गोलिया, पांच गोलिया खाना, दो गंदे बाद में कम्रे में अकले जाना, और कोई ऐसे एक्साइटेटरी, फिल्म, एक्साइटरी, वीडियो जो भी आपको सेक्स एक्साइटमेंट करते हैं, वो देखना है आपने, यूटूब के ऊपर, और फिर वह देख्ते देख्ते ति लगाने का ऐखु लगाने। जो भी आपको दिया है, मिने ने वह दकme करने का एक दिया है, मलं या थेल आए उनलिंग में कट्रोता आएगी। कि यह आ को 50 मिनिट किसे दश मिनिट तक तिका नहीं किए लो टिका ना भोगो तो एककसाइट करना और तो इरेक्ट उसको रखो 7 कपना करो करई रखो तब हाथ से निकाल सकते हैं या सो जा सकते हैं तो यह हो गया erectile dysfunction के लिए अब आते हैं प्रीमेचरी जैकुलेशन के लिए प्रीमेचरी जैकुलेशन मतलब शिगर बतन अर्ली डिश्चार्च शिगर बीद्य पतन स्टैमिना नहीं टिकना सेक्स पाउर नहीं टिकना जल्ली डिश्चार्च हो जाना ऐसे सब उसको नाम है अब इसके लिए क्या करना है यदि आपकी शादी हो चुकी है तो आपने जो मैंने गुलियां भेजी हुई है वह गुलियो साथ में सोने का है अब पाँंच मीट पहले आपको मलम लगा सकते है पेधिस को आशले को video बतन इसने मालिश करने का नहीं है सिर्फ लेंखो वह मैंने का है और बात में फिर आप पहले 4 प्ले कर सकते और फॉर प्ले के जालके जी स्पॉट को स्टिमूलेट करने का है ताकि बहुत हीट पर स्री आ जाएगी और वह आपको बहुत को अपरेट करेंगी उसके इच्छा जागुर्ग हो जाएगी और फिर बाद में आप सेक्स करने के लिए लिंग का इंसर्शन योनी में कर सकते हैं अभी क्या है कि जब यूनी में आप करेंगे और स्टोक देंगे तो स्टोक देंगे एकसाइटमेंट बहुत बढ़ जाएगा एक ऐसा पॉइंट आता है उसको बलते हैं पॉइंट आफ नो रिटर्न यह क्या होता है यह ऐसा पॉइंट होता है कि जहां तक आप पहुच गए पिर वहां से वापस नहीं है कि बहुच को क्युचार्च भॉदा enhance होना है तो पॉइंटव नो रिटर्न मतलब आपके कंट्रोल के बाहर जाने वाला पॉइंट है तो गो अपकर प्रैक्टिस से समझ में आएगा और फोंट जाने के पहले है पहले हम एंपनिया रोग लिने और जोर से दबाने का है, जोर से आप जब दबाएंगे तब लिंक धिलना हो जाएंगा, जब लिंक धिलना हो जाएंगा तो अर्थात भीडिया पड़ेगा नहीं, फिर खेलना है, फिर खेलने के बाद में फिर एरेक्शन हो जाएंगा, फिर एरेक्शन होने के बाद में फिर एक बार डिला हो गया तो फिर गिरेगा नहीं तो इस तरह की प्रक्रिया आपको 10 बार कम से कम करने जादा भी कर सकते हैं और फिर 11 भी बार आपको फाइनल गिरा देने का है तो यह हो गया प्रीमेचर एजैकुलेशन के लिए तो इस तरह से आप करेंगे तो डिफिनेटली आप लंबा चलेंगे आपको ऐसा भी हो सकता है कि आप फिमेल सुपीरियर पोजिशन ले सकते हैं मतलब लेडी स्तरी जो है वो उपर से आएंगी और आप नीचे रहेंगे इस पहले ही रोत भार नलने का और जिल लाकरन tisra फ़िर और फिर और ओपोलेंगे भी तो इस तरह से आप संभोग कर सकते हैं जिससे आपको बहुत अप्धा होगा और आपको मेना-दो मेने तक यह चलेगा यह जो है यह गुली mobil आफिर फिक का छिखआशन के अच्जोने मत तो यह गूली कर्वे करीप 2 मेना पूरेंगे, आपको 2 मेना तक लेने outro करें, और 2 मेने के पाड़ में फिर गोली शायद बंद करना पड़ेंगा, मेरे आपको व baru वीडियो भी आप सुन सकते हैं, मेरे काफी सारी वीडियो मेरे नोथ यूuईटीबंग और आपको कर सकते हैं मैं इसके सास्त कीच्फ एक्जरसाईज इजु आपको कर Three क्रूसी बैटे व्य तो आपने क्या कर नहीं के आपका लिंग अंदर gaatज अंधर खील न कीचेंगे तो उसमकरना करवाएंगा और फिर दस तक गिंटी करना है कि एक दो तीन चार पांच छे साथ 8 9 10 इंधर खेशने का है यह फिर छोड़ दे खेशने का कि यूरीन लिकेज जो है उसमें फायदा होता है, मतलब टपक न Gun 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 टपक ना उसके लिए भी फायदा ये होता है, तो यह आप सब करें जो ऊपनादी हुपना। जिनको हे उनको हिपनागििसम करना बडेंगा। अब उसमें क्या करना है। उसमें यही है कि आपने जो मैं आपको गोली दिया हूँ वो गोली लेने का है गोली लेने के दो गंडे बात में अपने कमरे में जाने का है और और imagining करना है imagination कि आप किसी के साथ में sex कर रहे हैं imagine करना है कि आप किसी के साथ में sex कर रहे हैं जैसा मैंने भी masturbation के लिए बोला वह यहा है 10 बार तक ऐसा करना है sex कर रहे हैं, imagine करना ऐसा लगेंगा गिर जाएंगा रोगना है, दबाना धिला करना फिर सोचना किसीके साथ में सेक्स कर रहे है तुर घ्क्र होजाएंगे फिर दबाना धिला करना ऐसा यह करना है डस बार और 11 वी बार फिर गिराने का है हिप्नोटिजम का थेरपी внह्न थेरपी कि वह संमोहन केare बहुत जरूरी है और वो सम्मोहन उससे करते हैं तो आपको definitely homo sexuality में फायदा हो जाएगा यह वीडियो सिर्फ आपके personal use के लिए इसको regulate मत कीजेगा Thank you very much